किसे सवाल आये थे ठीक है नमस्कार दोस्तों आज के वीडियों में बात करने वाले हैं जैसे सी सीजल की आप तयारी कैसे करेंगे फाइनल प्रिपेशन क्ले कौन सी बुक आपको यूज करनी चाहिए टेश सीरीज आप कैसे लगाएंगे तो पूरी चर्चा करने वाले सबसे पहले सिलेबस पर बात करते हैं सिलेबस की बात करने तो आपको पता कि इसमें तीन पेपर हैं पेपर वन पेपर टू और पेपर त्री एक एक पर हम लोग बात करेंगे सबसे पहले paper one आपको पता कि हिंदी और English आपको है और ये सिर्फ pass करना आपको ये जो marks है इसमें merit नहीं बनने वाला ठीक है merit किसे बनेगा paper two plus paper three आपको पता ही होगा paper one हिंदी इंगली से 120% पूछे जाएंगे 60% रहने वाले हैं हिंदी के और 60% रहने वाले हैं English के आपको 30% लाना है और pass कर जाना है ठीक है और 30% यदि आप सिर्फ English में भी लेके आते हैं तो भी आप pass माने जाएंगे मिस हिंदी इंगली दोनों मिला के आपको 30% लाना है ठीक है और इसमें passage भी रहेगा और आपका जो grammar वेगरा रहता है उससे भी रहता है ठीक है तो आप अराम से pass कर जाएंगे इसके लिए आप लिशन की book हिंदी वाली book आप यूज कर सकते हैं इंगलिस के लिए आप कोई भी यदि आप यूज कर रहे हैं कोई भी grammar वेगरा अच्छ से पढ़ लिजएगा तो आपका हो जाएगा इसे बहुत जाला दिमाग लगाने की जड़त नहीं है पेपर टू के लोग बात करें हम लोग में फोकस करेंगे पेपर त्री पे ठीक है यह सबसे इंपॉर्टेंट पोर्षन है इसमें कौन सी बुक्स आपको यूज करनी चाहिए यह हमारा एक में टॉपिक आज का है पेपर टू की बात करें तो रिजिनल लैंग्वेज है और इसमें से आपने चूज किया होगा खोटा या संतिंग कुछ भी कमेल में बताएगा आपकी आपने कौन सा यूज किया है ठीक है अब यहां पर हंदेट प्रसन इससे रहेंगे पर है रिजिनल लैंग्वेज से दो घंटे आपको मिलने वाले जैसे आपका नेगेटीज मारकें तीने के लिए एक यदि आप सही परसन करते हैं तो 3 मारक्स आपको मिलने वाले और यदि नेगेटीब कर देते हैं तो 1 मारक्स कर जा prestige इगा मतलब 1 बाई 3 आपका नेगेट लाटता रिजिनल लैंगुज आप जो भी यूज्व करते हैं कमें बताएगा एक वीडियो इसका बना दूँगा कि वे आपको बने ऐसे मैरिट बने गाएंगगा यह और यह धिक है अब इसे सबसे पहले जो person है वह समान यद्यान है समान यद्यान में 30 सवाल पूछे जाएंगे ठीक है मतलब 90 मार्ट अब 30 सवाल का मतलब है कि इसमें क्या-क्या प्रसन आएंगे इससे हिस्ट्री से सवाल आएंगे जोगराफी से आएंगे इंडियन हिस्ट्री की बात कर रहे हैं इंडियन लिशन वगरा यदि आपने पढ़ा होगा तो हिस्ट्री जोगराफी पॉलिटी आप अच्छे से कर लिजिए और देखिए यहां पर 30 परसन बनेंगे और यहां से अभी रामबान यदि आपके पास समय नहीं है तो कौन-कौन से टॉपिक करिएगा मैं बता देता हूं ठीक तो खेल खिलारी आप देख लीजें इंडिया का भी और जहरकन का भी ठीक है उसके बाद आपको क्या देखले ना इसमें sports के बाद आपका important है पंचायती राज इसको आप देख लीजी ठीक है पंचायती राज तो यह पंचायती जो राज है यह इस पे already हमने PDF में provide कर रहा हूँ वो आप ले सकते हो इस नंबर पर वार्टसप करके यह आप खुछ से भी पढ़ सकते हो तो पंचायती राज आपको लिशेंट वाले बुक में अच्छे से दिया गया आप उसको पढ़ सकते हैं पंचायती राज के बाद आपको administrative system पढ़ना है जैसे quality ऐसा ने किया है आप लग्चे एकान उठाके पूरा आप पढ़ लीजिया ऐसा मत करिये administrative system का मतलब है जैसे आपने पढ़ा परदान मंत्री के बारे में मुख्य मंत्री के बारे में Supreme Court, High Court, राजिपाल, मुख्य मंत्री ठीक है, Attorney General तो ये सारी चीज़े आप पढ़ लीजिये मैंने notes में भी दिया हुआ आपको ठीक है, तो आप ये listen से आप पढ़ सकते है राम से उसके बाद currency यदि आप याद रख सकते हैं तो रखिए other white currency पे बहुत जादा focus करनी के ज़रत नहीं क्योंकि बहुत सारी currencies है चाहद आपको याद न रहे ठीक है, तो आप इतना कर लीजिये आपका काम यहाँ पे बन जाएगा अब आगे हमने बात करते है, science ठीक है, science का portion आपको कहां से करना है science आप NCRT से करिए पिछली बार NCRT से सवाल आये थे ठीक है, तो NCRT आप जरूर करिए NCRT आपको 9 और 10 जरूर करना है physics, chemistry, biology, 3 हो करना है ठीक है, NCRT के लिए उसके बार NCRT का टाइम मिले तो करिए अजर रवाइच छोड़ देजिए, NCRT is sufficient उसके बार आपको बात करें maths की तो maths में भी सवाल आने वाले हैं और maths का आप जो भी बुक यूज़ करते हैं, क्योंकि maths थोड़े से अच्छे लेवल के यहां पर सवाल पूछे जाते हैं तो चाहे आप आरे सवाल यूज़ कर रहे हैं चाहे आप यादर जी की बूख का आप यूज़ कर रहे हैं तो जो भी आप यूज़ कर रहे हैं तो आप उसको maths का यूज़ कर सकते हैं यह अलग-अलग बहुत सारी publication के book हैं तो जो आपको अच्छा लगे आपको बनाने में असान लगे वो आप करिए उसके वाद reasoning की बात करें तो reasoning में आपको क्या करना है 20 सवाल इससे आने वाले हैं तो भरवल नन भरवल दोनों पर करके सवाल आएंगे इसमें तो आप ले सकते हो तो यहां पर मैं बता दो कि reasoning के लिए आपको आप जो भी book यूज करते चाहिए आरे सवाल हो अरिहन्त को यह बहुत सारी book आते हैं यह आप कोई वीजो भी आपको अच्छा लगे कर सकते हैं इंटरनेट से भी कर सकते हैं आपको बहुत सारी वीडियो भी इसमें जैसे प्यूज की आती है बहुत सारी टीचर है जिनकी आप कर सकते हो उसके बारे में बात करें तो कंप्यूटर में बेच सवाल आएंगे यह कहां से करिए यह आप लूसेंड से करिए बिस्छेंट के अलग बुक आती है नहीं कोई दिकत नहीं है जो आपका लिश्रन का जो बुक है ठीक है ठीक है ठीकल वाला हो चाहे MCQ वाला हो दोनों आप ले सकते हो उसमें computer section है वहां से आप कर लिजी आपका cover हो जाएगा उसके बाद हम लोग बात करें जारकन जीके की ठीक है तो जारकन जीके में 40 सवाल आने वाले है और जारकन जीक करेंगा और जारकन करें रफेस में जितने भी important topic है उसके बाद राजनीतिक जो है politics जो जारकन की है वह बहुत important है जारकन के कौन से मंत्री है ठीक है यह पूरी तो अरेड़ी पूरी वीडियो बना रखी है मैंने वह आप कर सकते हो बेटर होगा आपके लिए और बुक्स आ उठा उठा के देख देख के आपको जो सिलिवस में वह आपको पढ़ना पड़ेगा